दिल्ली से सटे ग्रेटर नोएडा में ludo खेलने के दौरान खांसी आने पर एक व्यक्ति को गोली मार दी गई। पुलिस के मुताबिक गोली मारने वाले का कहना था कि खांसने वाला व्यक्ति उसे coronavirus से संक्रमित करना चाहता है। ये घटना जारचा पुलिस स्टेशन के Dayanagar गांव में मंगलवार रात 9 बजे हुई। पुलिस अधिकारी ने न्यूज एजेंसी पीटीआई को बताया कि गांव के चार लोग ludo खेल रहे थे, तभी जयवीर सिंह उर्फ गुल्लू वहां पहुंचा। इस दौरान प्रशांत सिंह नाम के शख्स को खांसी आ गई। पुलिस अधिकारी के मुताबिक इस पर गुल्लू नाराज हो गया और उसने प्रशांत पर जबरन खांसने और उसे coronavirus से संक्रमित करने का आरोप लगाया। थोड़ी देर में यह बहस बहुत ज्यादा बढ़ गई और गुल्लू ने अपनी पिस्टल निकालकर प्रशांत को गोली मार दी। पुलिस अधिकारी ने बताया कि प्रशांत की हालत खतरे से बाहर है और गुल्लू के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है और उसकी तलाश जारी है। दोनों ही Dayanagar गांव के रहने वाले हैं और खेती-बाड़ी के काम से जुड़े हैं। इससे पहले भी कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिनमें coronavirus के संक्रमण के डर को लेकर लोगों ने अपने परिचितों को ही घर में नहीं आने दिया। कोरोना संक्रमितों का इलाज कर रहे डॉक्टर्स के ड्यूटी से घर वापस आने पर भी विरोध की खबरें सामने आई हैं।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।